नमस्कार, welcome. मैं धर्मराज युधिष्ठिर से आपका स्वागत करता हूं और आज मैं दिखाने वाला हूं आपको jarasandh की रणभूमि, बैटल ग्राउंड ऑफ jarasandh. तो आइए शुरुआत करते हैं jarasandh की रणभूमि। यह है प्रवेश द्वार, काफी पुराना, लगभग 5000 वर्ष पुराना कहा जाता है। jarasandh का अखाड़ा, मगध सम्राट jarasandh. बताया जाता है काफी क्रूर राजा थे jarasandh. कितने राजाओं को बंदी बनाकर रखा था। चक्रवर्ती सम्राट बनने का आकांक्षा, और इसी आकांक्षा ने बना दिया मगध सम्राट jarasandh. जैसा कि आपको नाम से स्पष्ट है, कहते हैं jarasandh जंगल में दो टुकड़े में फेंका मिला था और भगवान शंकर का बहुत बड़ा भक्त रहा था jarasandh. भगवान का वरदान था, तो भगवान का वरदान कहीं असत्य न हो जाए, इसको देखकर माँ दुर्गा वापस राक्षस का अवतार ली थी। नाम जरा देवी मैया कहा जाता है। और jarasandh का भग-, भगवान ने वध करवाया था भगवान कृष्ण ने भीम के हाथों, और बार-बार दो टुकड़ों में चीरने के बाद भी jarasandh वापस जीवित हो जाता था। तो ऐसा कहा जाता है अपोजिट दोनों को फेंक दिया गया था, तब जाकर jarasandh की मृत्यु हुई थी। तो ये वो जगह जो आप देख रहे हैं, ये मिट्टी कहते हैं दूध से पटाया जाता था, नहलाया जाता था इस मिट्टी को। और एक कहानी और है, वो कहानी ये कि दिन को भीम और jarasandh लड़ा करते थे और रात को दोनों एक ही थाली में खाना खाते थे। कहीं सुना है आपने ऐसा कि दो चीर प्रतिद्वंदी एक साथ लड़े और रात को खाना खाए? कहते हैं शब्द में व्यक्त नहीं किया जा सकता। इतिहास को आप देख सकते हैं, बियॉन्ड डिस्क्रिप्शन, शब्द जहां छोटे पड़ जाते हैं। कहते हैं जैसे आपको भूख लगा हो और कोई लिख के टांग दे तख्ती पे, ये रोटी है, ये चावल है, लेकिन जब तक निवाला आप अपने हलक से नीचे न उतार लो तो भूख डिस्ट्रॉय नहीं होता। ठीक वैसे ही शब्दों में व्यक्त करना काफ़ी कठिन कार्य। तो आपने जाना jarasandh की कहानी। अब आइए देखते हैं आसपास का वो वातावरण। घिरा है चारों तरफ पहाड़ से, ऊंचा पर्वत, दूर दूर तक घना जंगल, और यहाँ से एक रास्ता भी जाता है जो जेठियन घाटी की ओर आपको ले जाता है। और आप देख सकते हैं निर्माण कार्य शुरू है।